सरदार नरंदर सिंग कपूर दी पुस्तक अंतरचात दा लेख है, खुंडियां तलवारां अते तिखियां टालां, जेडी कुछ केंदे करदे हन, उनानू बोलां को बोला दियां, कई पीडियां ती हनेरियां गळियां विच्चों लंगडां पेंदे, संसार दिये रीत है के हर परकार दे परिवर्तन नू तों ता नाल रोकन दा उपराला करता है, फेर वी जे परिवर्तन सारियां रुकावटां दे बावजूद वापर रहे हन, ता कारणी है के समुच्ची स्थिती परिवर्तन दे पक विच है, अजोका मनुख परिवर्तन दी देहलीस दे खलोता है, ना उसनू लारे रोक सकदे हन, ना उसनू परम परमा सकदे हन, ओ हर रुकावट नू लम्मी छाल नाल लंग जावेगा, संसार दा सारा कुझ औस्त व्यक्तियां लई है, महान व्यक्तियां नू देन वास्ते संसार कोल कुझ वी नहीं, इसे कारण महान व्यक्ति संसार तों कुझ प्रापत नहीं कर दे, पर उस सब कुझ संसार नू दे देन दे हन, कई वार महान व्यक्तियां कोल देनली वदेरे हुन्दे जद के संसार कोल प्रापत करन दी समरथा काट हुन्दी है महान व्यक्ति उदेशा दी इन जियोंदे हन जदों के आस्त व्यक्ति इच्छामा दी इन जियोंदे हन महान व्यक्तियां दा सुबा हुन दे कि हर चीज नू उच्चा चुकना चौन दे हन। जदों के ओस्त व्यक्तियां दी आदत हुन दे है कि ओस्त चीज नू अपनी पदर तक नीमा लेयाुन दे है। तोम तान लोना अते बेज़ती करना आस्त व्यक्तियां दाईक खुंडा हथ्यार हुन्दै। नमे विचार अपनाओं जा अपनाई विचारानू त्यागन दी उनादी सम्रथा सीमत हुन्दी है। पर बौग इनती विच होन कारण आस्त व्यक्ति परिवर्तन दे मारते रुकाव्टां खडियां जरूर कर दी हान। किसे दी बेज़ती करना उसनू अग्ये वदन तो रुकन दाईक हथ्यार है। जिस दी प्रंप्रागत समाजां विच विशाल पदरते वर्तों हुन्दी प्रंप्रागत समाज परिवर्तन दे विरुदी हुन्दी हान। मनुखद समुच्चा जीवन संगर्ष मही है। इर्खा, किरना, स्वार्थ, हिंसा, वैर्विरुद, पै, तोंता, बेज़ती, गणा, आद, सब संगर्ष दी देन हन। जदों के प्यार, मिलवर्तन, मितरता संगर्ष तों मुक्त वस्था महान। संगर्ष किसेवी परकार्दा हुए, मनुखदी बिर्ती आप मुहारे पक पाती यते स्वार्थी हुजान दी है। वो अपने आले द्वाले दे लोकानू अपने साथियां ते दुश्मनादियां वन्गियां वेचो वन्डलन दा है। अपने साथियां तो सह्योग प्रापत करन ले उनादियो परशंसा करदा है। जदों के विरोधियां जद दुश्मनादा मनुबल देगन ले उनादि बेजदी करदा है। स्वार्थ तों बिना नाई परशंसा संभव उन्दी है। नाई किसे दी बेजदी करन दी लोड़ जेड़ा साड़े पक चुक्के संकल्पाना वंगारदा है उसनों असी सैज़्य अपना दुश्मन मिथ लन्दे ते उस दी बेस्ती करके आसी समझ देयां कि उस दी वंगार खतम हो गई है ते आसी अपने संकल्पानों होर कुट के फड़ लेंदे हैं संसार दे महान पसारे वेच जड़ा किसे इक सोच इक विचारतार एक फलस्वेयाद नू अंतिम साच मानलेंदे उस तंतर सोच दातार नी नहीं होंदा कोई खोज आखरी खोज नहीं हुंदी, कोई साच अन्तेम साच नहीं हुदा यह सारी यतन है ठाक गै व्यक्ती किसे एक गरंथ, पोथी, पोस्तख जा किसे एक विचार जा मिचारता रानल चेमर जान दे है ते उसनु अन्तेम साच समझ लेंदी है जीवन दे कई पुले खेते खिच्चा अजञ्या हान जड़ियां साधी सोच अते चाल दोहन विगाड़ देंदी आहान इस विगड़ी होई चाल बारे जेड़ा भी संकेत करदा है उस दियां कईयां गल्लानों असी अपनी बेज़ती समझन लग पेंदियां ते अपने आपनों सुरख्यत करण लग पेंदियां असी बिमार हुन देयां ते बिमारी नू त्यागण दे लोब विच असी बिमारी भी नहीं त्याग दे ते दवाईयां दा नवा जंजाल से हेड़ लेंदियां लोड बिमारी त्यागण दीवी है ते द्वाइया त्यागण दीवी है मान दी अशान्ती तो छुटकारा प्रापत करन दी लाल साधीन असी पुझा पाठ से हेड लें देया लोड अशान्ती तो मुक्त होन दीवी है ते पुझा पाठ तो मुक्त होन दीवी है चाहिएदा ता यह है के डॉक्टर सानू बेमारी ते द्वाईया दो ही त्या गण दा होस्ला देन पर इमे बहुत कट हॉन दैं इमें ही लोडता इस गल्दी है के पुझा पाठ सानू शान्ती भी देवे ते पुझा पाठ तो मुक्त हुन दा साहस भी देवेग पर इमें नहीं हुंदा असी बिमारियां दा दवाया नाल ते यशांती दा पुजा पाट नाल वो टंदरा कर लेंदे है सुख दी प्राप्ती नाल दुख दांत नहीं हुंदा दुख दांत ओदो हुंदे जदों सी सुख दी इच्छाई त्याग दिनने है असी परुपकार करके भी इसलिए दुखी हुन देयां क्योंकि असी तानवाद्धी जा परशंसादी आस लालन देयां जे तानवाद्धी आस त्याग दित्ती जावे ता सानू कोई भी दुखी नहीं कर सकेगा असी बेजती वीएस करके मैसूस कर दियां क्योंके साधे मन विच पर्शन्सा दी इच्छा चुपी हुन दी है जे पर्शन्सा दी इच्छा वी त्याग दिती जाये ता मनुक इज़त बेजती तो मुक्त हो जांद है बुद्ध दी हर मूर्ती तियोडी ते मुस्कुराट दूहां तो मुक्त हुन दिये, बुद्ध परशंसा ते बेज ती दूहां तो परिहल। महान विचारानू आस्तन ग्यान दे तरा तलते टिकोना अक्सर संभव नहीं हुन दा। नमे विचारानू अपनाओन अते सिखन दे पक्षू हर किसे दी रफ्तार वक्री हुन दिये। टांग भी वक्रा हुन दै। इनकला भी हुन दा परंपाल दे हन। जदो मनुख दा विकास रुख जान दै तो उस विचु ग्रोधी जन्नमे विचारानू समझन अपनाओन जा विचारन दी हिम्मत वी मुख जान दी है। रुकावट किसे भी प्रकार दी हुवे उस नल संकट उसर दे हन। सुमचे समाज दा संकट हर व्यक्ति दा वी संकट हुन दै। बेश्ती करन दी पावणा किसे दी मौत तो पहलाईं उसनू मारन दी इच्छा विचु उपजदी है। विशाल द्रिष्टी नल वेख्या जाए ता इर्खा, किरणा, गाला, तोमता, दूशन अते बेश्ती आद। दियां पाव नमा मनुखी विकास देती हास ते मनुख दियां महान प्राप्तियां हन। मनुख दे विकास देती हास वेच ओ दिन पा गंवाला सी जोदो मनुख ने अपने विरुद्धी जा दुश्मन विरुद्ध हत्यार वर्तन दी थां, गालां काड़िके जा बेश्ती करके जा तोमता लाके काम सार्या होईगा। जे मनुख कोल के से नुँ हराउन ले, गालां कड़न जा बेश्ती करन दी समरथा ना हुन दी, ता मनुख ही ते हास वेच तबाही ते हिंसादा बहुत अधिक बोल बाला हुना सी। बेश्ती सानु गल्ती नु दोहरान तो रोकती है, बेश्ती साड़ी अगलेरी कारज कुशलता वदाउं दी है, ये सानु अपना विहार सुदारंदेरा पौंदी है, ये सानु स्थिती उत्ते काबू पौंडली वंगार दी है। बेश्ती दो देशाओं देन किती जान दी है। आम करके उदेश दुझे दे मनो बलनु डेग के उसनु निरुत शाहत करना हुन दै। पर बहुती वरी उदेश दुझे नु अपना विहार सुदारंदे रापोना हुन दै। अथे कोई पैडा काम करन तो रोकणा हुन दै। जे कोई तो अड़ी बेश्ती करे ता बेश्ती होनु प्रांतो नु पुछना के ठीक काम करन दा टांग वी दस दे जाओ। उठ ठंबर जाएगा। उठ हैरानता हुए गई, परेशान भी हो जाएगा। जे तुसी एक सफेद कागस दे काला तबाला दियो, ता हर कोई उस तब्वेवल वेखेगा। अले द्वाले दे सफेद कागस वाल किसे दी नजर ने जाएगे। लोक गुसे होन वीच गालां कड़न वीच बेश्ती करन वीच ना देर कर दे हान, ना उदार कर दे हान, ना कोई टेलिफोन होते तो अनु वाहो दाई गालां कड़ के टेलिफोन राख दे, ता तुसी उननी बेश्ती मैसूस नहीं करोगे, जिनना तो अनु इस गाल दा दुख ते गुसा होएगा, कि तो अनु उस वेले जवाबी गालां कड़न दा मौका नहीं मिलिया। जे किसे न तासी सारा दिन लोकाना लड़दे चगड़दे ते खेबड़दे रहांगे, ते कञ्या दी बेश्ती कर दे मांगे। इकल्यां होई बेश्ती दे मुकाबले, सब दे सामने होई बेश्ती बरदाश्त करनी ओखी हुंदी है। कई रिष्तेदारियां किसे वेले दी होई कित बेजती कारण सदा विगड़ जान दिया हन। जोके युग विच नित दिन निरादर इसली वद रहा है क्योंकि आदर दी सदी इच्छा बहुत वद रही है। जोके युग विच निरादर इसली विच निरादर इसली वद रहा है। इवी युनान विच जदों एक फिलासफर नूँ जेल विच बंद कर दिता गया। ता उसने क्या बहुत दिना तो एथे आउन दी इच्छा सी। अज मैं बहुत खुश्या। हार इक महान वियक्ति संसार वेट सैन शीलता दी कोई नमी उदारन सिर्ज दै। ते बेजती दे हत्यार नूँ अपनी सैन शीलता दी तिखी टालूते बरदाश्त कर दे। महान वियक्तियां दाए एक वड मुला योगदान हुन दै कि वो अपनी उदारन नाल संसार दे वेर विरोधा नूँ कट कर दे हन। अते मनुख नू सब्यक बनाउन ले नमा राव लीक दे हन। महान वियक्ति साडी नजर ते साडी विहार नू उच्चा करती हैं। जिस नू असी असमान केंदे हैं वव सल मिच साडी नजर दी हद होन दै किसे वी अकिर्थ कनता नों असी अपनी बेजती समझ देयां आस असी तानवाद दी लाई हुंदी है पर दूजयां दा वतीरा बिल्कुल उल्ट हो निबढ़ दे इस स्थिती कारणी असी कहन देयां कि जिना उतेत बार किता जा सकते हैं उनना दी गिंती कट दी जा रही है पर असलियत एवी है कि दूजयां उतेत बार करन दी साड़ी योगता भी कट दी जा रही है नतीजे वजों साड़े लगपग सारे रिष्टे स्वार्थ अधार थोन कारण बेश्ती वाले रिष्टे बढ़ दे जा रहे हैं जिमें बच्चे टीका लगण तो पहलाई रोण लगपेंदे हैं उमें असी किसे रिष्टे दा बोज जो कुन तो पहलाई विरलाप करन लगपेंदे हैं जिमें नमें बूट बड़े सोने हुन दे हैं पर जदो उना उते साड़े सरीर दा बोज बेन दा तो बेतब बेहो जान दे हैं इमें सारी रिष्टे मुड़ विच बड़ी खेच पौन दी हान। जदो उना उते जिम्मेवारियांदा बोज पेंदा है तो उना दी शकल भी विगड़ जान दी है। इमें मिठे रिष्टे वी बेजदी वाले रिष्टे हो निबड़ दी हान। इस अन्भव एच इजद बेजती दे वेरवे बहुत पिछे रemi जन्दी है। जटो उना प्यार व Judge रूहनी डूबव नहीं होंदा ता तो उना रबदा न खदें नी होँगा। ज़े तुसी प्यार दिए इजद बेजती दा ते आन राखे करोगे ता तो उना आं केवल बे अपने पुत्रा तियां दे आउ गुंड नहीं देशते, आम तोरु ते जड़ा साड़ी उमीद हुद्ते पूरा नहीं उतरदा हु सानु निराश्तादी पावना विच्चु बेस्ती करने उते जना पैदा हुंदी है, बेस्ती कर्रया व्यक्ति अपना मानसिक ते पावक संत ग्वाचिया होया संतुलन आले द्वाले वेच भी निरास्ता वदाउंद है। स्थिती दा व्यांगए है के मनुख्धा स्मुच्चा जीवन उदेश ता हम्मे तो मुक्त होन ले हुंद है पर उदेश सारे यतनु दी हम्मेनु वदाउंद है। गुरू केंदे ही उसनुहन जड़ा इस दवन्द तो मुक्त हुवे एथियसी गुरुआं ज़ा दर्वेशां दी नहीं आम व्यक्तियां दी गाल कर रहे हैं जे में हसना समझ आजान दा परमान हुन दै ते मुस्कुराहट पछान लैन दा सबूत हुन दी है उमें बेजती अपरवान गीदा एलान हुन दी है अते तो मत किसे दी गैर हाजरी विच की तावार हुन दै इज़त ओधवी खतम हुन दी है जदों तुसे बेजती बारे चिंता करन लाग पेंदे हो जवाननी वी ओधनी खतम उन्दिया जदों सी बुड़ा पे बारे सोचन लाग पेननेया जमें आकड के नचना जां गुसे नाल गौणा संभव नहीं हुन्दा उमी तो मतला के जां बेजती कारके किसे वल्लों परवान कीते जाना भी संभव नहीं हुन्दा जदों जीवननों देश मिल जाए जिन्दगीनों अर्थ मिल जान पैरानों मन्जिल दिस पाई ते हत्थानों कम लब पाई तक कोई भी बेजती रुकावट नहीं बन दे वेला मनुख ही परेशान हुन्दै जियों जीवननुख परेशान हुएगा उस दी कुदर्ती नींद कट दी जाएगी जियों जियों नींद कट दी जाएगी, उन्नाई उवदे रे बेचैन हुंदा जाएगा, उन्नाई उदे जीवन विच संतुलन कटेगा, उदे विहार विच गेर जमेवरी आएगी, उप पागला वांग विचरेगा, बेज़त हुएगा, दूज्यां दी बेज़ती करेगा विचैन वियक्ती वेच कुझ भी सविकार करंदी योगता नहीं हुंदी, कोई भी हंडन सार रिष्टा उसारंदी समरथा नहीं हुंदी, नींद दे खारज हून नाल सुखामे सबंदांदी संभावना कट दी है, एक कटी हुई संभावना सानू बेज़ती करन कराउन दे जदो मनुखनों किद्रेवी तरवास नहीं मिल दी, उस वेच टॉन उखाडन ते तबा करंदा वेग बल्वान हुंदा है, बेज ती सौन नहीं दि, थकावट जगण नहीं दि, ए जिन्दगी ती मौत दी वेच कारली स्थिती हुंदी है, तंदरुस्त सरीर अज्याकारी ह जदो के बिमार सरीर बागी हुंदा है, आत्मक पाक्तों विक्सत मन अपने आप वीच अनंद रूप हुंदा है, उपने ते दूजियां ले कष्ट नहीं सिर्जदा, उँ अंदरों सुतंतर हुंदा है, उँ हर किसेनु सुतंतर वेखना चौंदा है, उस वीच दूजियां प्रती इज़त दा जज़बा जागता है। इस संदे बेज़ती उपरंद असी सारे दुबारा संतुलन प्रापत करन विच वाक वाक समालाँ दे है। इज़त बेज़ती दे अंतर विरोध दानाल उसरी हुई है। ये अंतर विरोध जीवन नूँ कमजोर नहीं कर दे उसनू शक्ती देन दे है। सानू याद रखनां चाहिद है के समाज दा निर्मान शांती पूरंटंगा नाल नहीं होया सी। सो समाज विच्चों शांती मिलनी वी सम्भव नहीं। समाज विच रहन दियां इज़त दी अभिलाशा असमानी बिजली दी रोश्णी विच अपनी एन कलब बनवांग है। अनुशासंतों बिना जे में कोई खेड नहीं खेड़ी जा सकती उमी इक पड़ादी खुशाली बिना इज़त बेज थी दा मैच वी सम्भव नहीं हुंदा। कई वियक्तिय जाई हुंदे हां जिनान वसी मिल दी थोड़ा चेरां पर पच्चतों दे जीवन पारां। कई वर मीत आईक कंटाई पहंदा पर चात कई दिन चोंदी रहंदी है। जीवन अनिकां स्वैवरोदानाल परयापया है। जिमें अंध विश्वासियां दी पीडवड़ी हुंदी है। पर गुरु सदाई कले हुंदी है। जेडे साधी बेज थी कर दी हैं अबिलाशा उनादी वी साधी नाल रिष्ता बनाई रखन दी हुंदी है। इजद दी आसिक सुपना है, बेज थी नित दिन वप्रण वड़ी एक हकीकत है। कमल दे फूल गंदले पाणी दी नेक कमाई हुंदी है। पाणी किन्नावी वद जाए, कमल दे फूल दी गर्दन उची रहेगी। बेज दियां सडारा रूक दियां हन, परजिनाने पॉंचणा हुंदे, उबिया बनावी चुल लंकिवी अपने करानू अपड़ जान दे हन। तानुवाद। कर दिसे हैं कर दो कि अ कर दोकि प्रया जारादयान दे हैं जाए, च।क को रहें पुल